अब सर्दियों का मौसम चालू होने वाला है और इस मौसम में बीमारियां होने का बड़ा डर रहता है। पुराने लोग कहते थे कि सर्दियों में खाया पिया साल भर आपको तंदुरुस्त रखता है, इसलिए सर्दियां शुरू होते ही खान पान में कई तरह के बदलाव करने चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार सर्दियों में कुछ स्पेशल फूड का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इनके सेवन से साल भर बीमारियां दूर रहती हैं। अदरक सर्दियों में गुणकारी है। क्या आप जानते हैं कि खाने में अदरक शामिल करने से बहुत सी छोटी बड़ी बीमारियों से बचा जा सकता है? सर्दियों में इसका किसी भी तरह से सेवन करने पर बहुत लाभ मिलता है। इससे शरीर को गर्मी मिलती है और पाचन क्रिया दुरुस्त रहती है। शहद को आयुर्वेद में अमृत भी कहा गया है। ठंड के दिनों में अपने भोजन में शहद को ज़रूर शामिल करें। शरीर को स्वस्थ, निरोगी और ऊर्जावान बनाए रखने के लिए यूं तो सभी मौसम में शहद का सेवन लाभकारी है, लेकिन सर्दियों में शहद का उपयोग विशेष लाभकारी होता है। इससे डाइजेशन में सुधार होगा और प्रतिरक्षा प्रणाली पर भी असर पड़ेगा। पिंड खजूर में प्रोटीन, वसा और शर्करा पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है। कैल्शियम, आयरन भी पाया जाता है, साथ ही विटामिन ए, बी और सी भी पाए जाते हैं। सर्दियों में पिंड खजूर का सेवन शरीर के लिए लाभदायक रहता है। पूरी तरह से पके हुए खजूर में शर्करा की मात्रा पचासी प्रतिशत तक होती है। सर्दियों में केसर का उपयोग लाभदायक रहता है क्योंकि इसकी तासीर और आयुर्वेद में गर्म माना गया है। इसमें प्रमुख रूप से कैरोटीन, लाइकोपीन, जियाजेंथिन, क्रोसिन, पिकेक्रोसिन आदि पाए जाते हैं। रासायनिक व कार्बनिक यौगिकों की उपस्थिति केसर को अनमोल औषधि बनाती है। ठंड में इसके सेवन से इम्यूनिटी पावर बढ़ता है, सौंदर्य में भी वृद्धि होती है। इसमें विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है। बादाम कई गुणों से भरपूर होते हैं। इसका नियमित सेवन अनेक बीमारियों से बचाव में मददगार है। बादाम खाने से याददाश्त बढ़ती है। ये ड्राई फ्रूट कई रोगों से हमारी रक्षा भी करता है। बादाम में डायबिटीज़ को नियंत्रित करने का गुण होता है। बाजरा में शरीर के लिए आवश्यक तत्व magnesium, calcium, manganese, tryptophan, fibre, vitamin B, antioxidant आदि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। बाजरा एक ऐसा ही अनाज शरीर को सबसे ज़्यादा गर्मी देता है। सर्दी के दिनों में बाजरे की रोटी बनाकर खाएं। छोटे बच्चों को बाजरा की रोटी ज़रूर खिलानी चाहिए। इसमें कई स्वास्थ्यवर्धक गुण भी होते हैं। अन्य अनाजों की अपेक्षा बाजरा में सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.